तो फाइनली सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद एनटीए ने रिलीज कर दिया है स्टेट वाइज और सेंटर वाइज स्कोर, और इसमें काफी सारे ब्लंडर्स पता चल रहे हैं। मैं आप सभी को अभी कुछ अपने एनालिसिस भी बताऊंगा और आपके साथ भी यहाँ पे कोई भी मिस्टेक आ रही है, कोई भी एरर आ रहा है या आपके साथ आपका स्कोर नहीं दिख रहा है तो आप जरूर हमें बताइएगा, मैं आपको बताऊंगा गूगल फॉर्म की लिंक भी। लेकिन सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि आप चेक कैसे कर सकते हो अपने सेंटर का डेटा। आपको सिंपली exams dot N T A online dot in slash NEET पे जाना है। यहां पे आप देखोगे तो यहां रहा NEET UG result 2024 city and centre. तो यहां पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा पैनल खुलेगा। आपको यहां से स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। थोड़ी देर बाद लोड होने के बाद में यहां पे आपको सिटी भी आ जाएगी। सिटी सिलेक्ट करो, आपका या तो आपका सेंटर का नंबर होगा, आपले आपके जो एडमिट कार्ड है उसके अंदर सेंटर का नंबर होगा, सेंटर के नंबर से भी आप देख सकते हो, यहाँ सेंटर नंबर लिखा है, या फिर आप वहां के नाम से भी देख सकते हो। यहां किसी भी स्टूडेंट का नाम नहीं दिया गया है, प्राइवेसी मेंटेन करने सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, वो उन्होंने की है। सिर्फ आपको दो चीजें दिखेगी, एक कि आपको यहां पे इस तरीके इस तरीके से कुछ आपको दिखेगा, ये पूरा का पूरा रिजल्ट, आपको आपका सीरियल नंबर दिखेगा और दूसरा यहां पे आपको मार्क्स दिखेगा। सीरियल नंबर रैंडम है 1 2 3 4 इस तरीके से, और मार्क्स दिए हुए हैं। अभी आपको सबसे पहले ये देखने के बाद क्या करना है, अपना सेंटर ढूंढिए, उस सेंटर पे जाके देखिए कि आपको जितना भी स्कोर आ रहा है, लेट्स से आपको 654 आ रहा है, तो यहां पे जाके ढूंढिए क्या 654 कहीं पे भी है क्या। अगर वो कहीं पर भी नहीं है 654 तो आप जरूर हमें रिपोर्ट करके बताइएगा। ये गूगल फॉर्म के लिंक जो है वो मैं आपको दे दूंगा, यहाँ पे आप प्लीज अपना जो भी इश्यू है आप हमें जरूर बताइएगा। मैं आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चीजें बताता हूं जो इसके एनालिसिस में हमें पता चली है। आपको यहाँ पे देखना है सबसे पहला झज्जर, जहां पे वो ग्रेस मार्क वाला सिस्टम दिया था, ठीक है, एक्चुअली में ग्रेस मार्क्स हटा दिए हैं अभी तो, और 720 में से 720 वाला अब वहां पे कोई बच्चा नहीं है। सात बच्चे पहले दे दिए थे, अभी कोई बच्चा नहीं है। वो टॉपर में सात बच्चे थे ना, अभी यहाँ पे एक भी स्टूडेंट नहीं है 720 में से 720 वाला। तो अब देखो वहां पे लिटरली कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं था जो 720 में से 720 ला पाए। दूसरा, आप राजकोट का एक सेंटर देखोगे, आपको राजकोट के सेंटर का मैं ये भी बता देता हूं कि उसका नंबर क्या है। दिस इज द राजकोट का सेंटर, ये देखो unit one school of engineering R K university, ये है राजकोट का, ठीक है। यहां पे आपको मिलेगा बहुत सारे बच्चे मिलेंगे 600 प्लस वाले, आप वहां पे जाके देख लीजिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। हम यहाँ पे एक बार चेक भी कर लेते हैं। ये राजकोट का हमारा ये पूरा है, यहाँ पे देखो 696 सबसे पहला वाला ही, उसके बाद में आपको यहाँ पे नीचे दिखेगा वापस 696, उसके बाद थोड़ा सा और नीचे जाओगे आप, जस्ट अ मोमेंट, 629, फिर यहाँ पे आप थोड़ा सा और उसको नीचे स्क्रोल डाउन करोगे तो 680, फिर यहाँ पे बाजू में भी पूरा कॉलम है 615, 651, उसके बाद 622, 690, 670, 644, बहुत सारे बच्चे, इतने सारे बच्चे 600 प्लस एक ही सेंटर से आना क्वेश्चन रेस करता है। इसके साथ में आपको जो झज्जर वाला सेंटर था जिसका स्कूल का नाम है हरदियाल पब्लिक स्कूल, यहां से 600 से 720 के बीच में टोटल मिला के 121 बच्चे हैं। आप समझ सकते हो 121 बहुत छोटा नंबर नहीं है। 121 बच्चे एक ही सेंटर से मिलना जिनका 600 प्लस है, यानी कि इन स्टूडेंट्स का आइडियली अगर ये पहले के कट ऑफ के हिसाब से गिनते तो अभी ये एलिजिबल होते गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए। वो सारे स्टूडेंट है, 121 बच्चे हैं ये। इसके अलावा आप जाके देखोगे श्री बालाजी कॉलेज सीकर में, यहाँ पे 600 से 720 के बीच में 100 से भी ज्यादा बच्चे हैं। सिर्फ कुछ 700 बच्चों ने यहाँ पे एग्जाम दी, उसमें से 100 बच्चों से भी ज्यादा 600 प्लस स्कोर कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़े क्वेश्चन रेज करता है। ये तो कुछ छोटा सा एनालिसिस है। टोटल मिला के अगर आपको यहाँ पे सेंटर्स देखने हो तो टोटल मिला के 4750 सेंटर्स में एग्जाम ली गई थी और सारे सेंटर का डेटा यहाँ पे है। अब हर तरीके से हमें एनालाइज करना है। अभी इसमें एक टीचर को या किसी एक लॉयर को पिटिशनर के साइड से भी एनालिसिस करने में बहुत टाइम लग सकता है, इसीलिए आपको सबको हेल्प करनी है। जो भी बच्चा ये वीडियो देख रहा है उसके सबसे पहले ये काम करना है कि वेबसाइट पे जाके अपना स्कोर देखे, क्या आपका स्कोर वहां है कि नहीं है। दूसरा, आपके सेंटर पे जो जो है वहां पे कुछ आपको अजीब दिख रहा है कि नहीं, क्या आपके सेंटर पे बहुत ज्यादा 700 वाले या 600 प्लस वाले नंबर्स वाले बच्चे हैं कि नहीं, आपको ये सारी चीजें देखनी है। जो भी आपको इश्यू लग रहा है आपको उस इश्यू को हमें इस गूगल फॉर्म में सबमिट कर देना है। आपको सिंपली यहां पे आपका नाम बता देना है, आपका एप्लीकेशन नंबर बताना है। आप हम पूरी सिक्रेसी मेंटेन करेंगे, डोंट वरी। सेंटर आपका कौन से स्टेट में है, कौन सा स्टेट सेंटर का नाम है आपका। इसके अलावा वहां पे आपको इश्यू या एबनॉर्मेलिटी या ग्लिच जो भी मिला हो वो आप बता दीजिए, आपका कॉन्टेक्ट नंबर दे दीजिए ताकि हम आपको कुछ अपडेट करना चाहे तो अपडेट कर सके, कहीं आपकी मिस्टेक हो तो हम आपको समझा सके या फिर आपकी साइड को हम रिप्रेजेंट कर सके ताकि हम ये सारा का सारा डेटा पिटिशनर्स को दे सके। समझ में आ गया? सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर आप इस मुहिम में पार्टिसिपेट करिएगा और बताइएगा क्या आपके सेंटर पे कुछ डेटा अजीब आया है क्या, कुछ एबनॉर्मेलिटी आपको दिख रही है क्या, क्योंकि वो बेल शेप्ड कर्व में तो नहीं दिखेगी थी। ठीक है, तो आई होप कि आप लोग इस चीज को बहुत डिटेल में एनालिसिस करके हमें जरूर सपोर्ट करेंगे इन सारी चीजों में। बाकी ऐसी कुछ भी अपडेट्स आती है हम आपको जरूर बताते रहेंगे। तब तक के लिए ध्यान रखिए, बिल्कुल स्ट्रेस मत लीजिए। मंडे का डिसीजन जो भी होगा वो आपके फेवर में होगा, लेकिन तब तक हम सबको एकजुट होकर पूरी डिटेल में एनालिसिस करनी है ये सेंटर वाइज स्टेट वाइज जो भी हमारे पास डेटा है उसकी। ठीक है, bye bye, see you, take care.